सो डिग्री और स्किल कौन सा जादा इंपोर्टन है डिग्री और स्किल राइट सो आज हम लोग बात करेंगे कि डिग्री जादा इंपोर्टन है स्किल्स जादा इंपोर्टन है या सिर्फ डिग्री इंपोर्टन है सिर्फ स्किल्स इंपोर्टन है राइट सो मैं काजी आपक भी पास करते थे या 12 भी पास करते थे तो नौकरी इतना जाधा नौकरी थी कि कमपनी आती ती घर में and company offer करती थी खुझ से कि आओ भाईया मेरे हम लोगों का कमपनी में काम करके जा राइट शो मेबी आपको हसी आई होगी मिरे बात में लेकिन अप अपने पिता gii से या परददा से या अपने पापा से पुच सकते कि यह बात जो में बोला है सही है या नहीं सो जो मुद्दे की बात है कि डीग्री जादा important है आज के scenario में स्किल्स जढ़ा important है आज के scenario में कौन सा जादा important है degree और skills ये दोनों में से कौन सा जादा important है सो मैं आपको clearly बता देना चाहते हैं simple language में कि अगर आपके पास degree है and skills नहीं है तो it is very hard, बहुत कठीन हो जागी आपके लिए, जोब पाने के लिए, right? So, अगर आपके पास degree है and skills है, so आपको घबराने के कोई जरूर नहीं है, क्योंकि अगर skills with a degree रहती है, तो काफी easy हो जाती है, आपको नौक रहती है, right? So, आपके पास degree है, skills नहीं है, तो it will be difficult to get a job, and अगर आपके पास skills है and degree नहीं है, then also it will be hard to get a job. So, हम लोग का आसपास में काफी परोसी है, या हम लोग का दोस्त में काफी दोस्ते, आप अगर notice किये होंगे, suppose आप इवीडियो देख रहे हैं, आपका friends होगा, या आपका relative होगा, आसपास परोसी होगा, देखना काफी सरे skills है, काफी सरे talent है उसके पास या वोग के पास, लेकिन degree नहीं है, so उस skills को अगर degree नहीं होती है, तो brush up नहीं होती है, right? जैसे हम लोग, suppose अगर आपको America जाना है, right? So आपको visa compulsory लगेगी, right? So similarly, अगर आपको corporate में जाना है, तो skills के साथ आपको degree भी जरूरी है, right? So degree with proper skills, with proper knowledge is more important, काफी important है कि आपके पास degree के साथ skills रहे, so अगर आप कोई भी preparation करें, या कोई भी आप degree course करें, तो मेरा request है आप लोग से कि आप लोग साइट से skills आप भी build कीजिए, right? Skills build करने से आपको काफी easy हो जाएगी, क्योंकि हम लोगों पता है कि आजकल किसके पास degree नहीं है, है ना? आजके पास सबके पास degree है, डिगरी पाना आजकल कोई इतना hard, I mean मेरे हिसाब से इतना hard चीज़ नहीं है, डिगरी आसाम सा भी मिल जाती है, लेकिन अगर relevant skills रहे, आपके डिगरी के साथ जो match up करती है, तो आपको इन future काफी easy हो जाएगी, right? सो जो companies recruit करती है graduates को, सो companies आसा करती है कि जो college में एक बंदा पढ़ाई कर रही है, सो college ने उसको skills सा build किया होगा, या knowledge gain किया होगा, सो companies इसलिए colleges में जाती है, अपना recruitment policy, अपना recruitment selection procedure देती है students को, एंड उसी से पता चल जाता है कि एक बंदा के पास, student के पास relevant skills, डिगरी के डिगरी तो है, लेकिन relevant skills है या नहीं, सिर्व skills और सिर्व डिगरी, यह दोनों unimportant है, अगर दोनों एक साथ match up नहीं होता, अगर डिगरी रहती है आपके पास and skills नहीं है आपके पास, then also it is कोई फाइदा नहीं है, अगर डिगरी और skills दोनों एक साथा का joint collaborate होती है, तो आपको काफी easy हो जाएगी, एक job security करने के लिए है, यह सिर्व भी नहीं, अब अगर बिजनेस भी करते हैं, अगर आपने start-up भी खोलना है, स्कील्स काफी ज़रूरी है, skills with degree and और एक चीज़ में आपको बताना चाहता हूँ धिगरी के बाड़ में, वह है कि अगर सब सब्सक्राइब बिजनेस कर रहे हैं, या start-up खोलने के खोज रहे हैं, आप अगर बिजनेस करना चाहते हैं कुछ भी, सो डिगरी भी काफी महतो पूर्ण रखती है, क्योंकि काफी सारे company से, काफी सारे tender है, जब आप tender डालोगे, तो अगर आपके पास अच्छे डिगरी रहती है, तो आपको consider करती है वो company, सो डिगरी भी काफी important है, सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगे, वीडियो पसंद आने से प्रिस लाइक कीजिए, share कीजिए, और subscribe करना मत बूली, बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए, खुदा आप